हेलो एवरिवन क्या हाल चाल उमीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से ट्रेड कर रहे होंगे तो इस वीडियो के अंदर हम आप से शेयर करने वाले हैं एक स्ट्राइटजी के उपर बेस होने वाली है जो की शौटर टाइम फ्रेम के ऊपर आपको काफी अच्छा रिटर्न दिलाने की शंता रखती है और किस तरीके से उसको यूज करना है उसका एक स्कैनर भी दूँगा पहले उससे पहले समझ लेते हैं कि वह कान सी है और किस तरीक हेमर कैंडल स्टिक सबसे पहले बतादो कि हेमर कैंडल इसका मतलब और उसके पीचेS के यह होता नहीं है कि उसकी यह होती है ठीक हैं लोजिंग प्रैज उसकी यह होती है एक अब यह हमारे हां पपताई यह हमारा हाई है यह हमारा लोग है यह मैं पता है अब देखो इसके पिज़े का psychology क्या है कि ओपनिंग यहाँ पर हुई मतलब कि ओपनिंग हुई थी इतना उपर गई मतलब हाई लगाई मतलब बायर ने जोर लगाया बिल्कुल बायर ने जोर लगाया प्राइस को इतना उप पर लेकेगा पर क्या किया यहां पर sustain नहीं करा पाए close नहीं करा पाए तो क्या हुआ price दुबारा वहाँ से जाही और दुबारा नीचे क्यों आई एक और close कहा दे दी अपने opening price से भी नीचे की और close हमको देखने को मिल गया ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि buyers में इतना दम तक नहीं था कि वो अपने opening price के ऊपर तक नहीं रूपा है वो लोग उससे भी नीचे ले के आए और उसके नीचे आके closing दी है तो यह सिंपल सा लॉजिक है अब समझ जो कि यहां पर दबदबा किसका जादा है तो यहां पर दबदबा मतलब की मजबूती से कौन खड़ा है यहां पर मजबूती से खड़े हैं sellers तो इसलिए यह जो candle है यह पूरे तरीके से seller की तरब बायस होती है चलो अब समझ लेते हैं मगर आपको लाइफ चार्ट दिखाओ अब सामने चार्ट खुला पड़ा है तो चार्ट में आपको दिख रहा होगा यहां पर अगर कैनल स्टिक का नमूना दिखाए ही जाए तो यह देखो यहां नज़रा रहा है आपको य च्छोटी है नीचे मतलब लो बहुत कम लगा है बहुत कम गया है और क्लोजिंग होई दे दिया और कितना ऊपर गया और क्या कि यहां सटेड नहीं किया और क्लोजिंग आके यहां पर होई और जैसे ही इसका लोग ब्रेक किया है आप उसके बाद रिजल्ट वारे होंगे तो बस आपको 2-3 दिन के अंदर आपको रिजल्ट मिलने वाला है और इंट्र डे में नेक्स डे आपको रिजल्ट मिल जाएगा इस से शोटर त्रेम आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेगा मैं सीदह चलता हूं स्कैनर के ऊपर आपको समझाता हूं और क्या चीज है एक आइसा hammer जो निकाला करेगा हमको स्कैनर करेगा क्यों हänder ? क्योंके ने उसमेm voluum भी एऍड किया हुआ है इसने आफ़ ऩा पतलाँ जी में यह clear value के अंदर बहला, वॉलुम नहीं आया है कैनल के अंदर होता है कि दिखती है और एक सही में चीजा तो चैनल में क्या हुआ है वह हमें वालूम बताता है और वहीं हम लोग उसका एडवांटेज करने वाले हैं सके अंदर दो चलो यह हमारा हमार की कंडिशन से उपर उसके बाद जो हमारा हमारा प्राइज है वह सौर पेज से ज्यादा होना चाहिए तो यहां पर जो हमारा क्या हां है उसका वॉल्ल्म सबसे ज्यादा होना चाहिए एक तो यह हमारी कन्दिशन इसके हिसाब से हमारा का आज महिंद्रा काुद अल्रेड़ी आया हुआ है उसके बाद यहां हमने फ्यूचर का डाला हुग है ताकि आप इसमें क्यूची का आप्शीन भी ट्राइक कर स यह हमारे पास आपके सामने यह आपको बस यह करना है आपको सिंपली जाके यहाँ पर एक एरो लगा लेनी है देख पार है यह अगर इसको नीचे साइड़ ब्रेक करेगा तो हमारी एंट्री हो जाएगी यह हमारा पैसल हो जाएगा अब उसके बाद आप इंट्रा डे मनलोग की जैसे लेखो आज अगर बात करी जाए तो महिंद्रा महिंद्रा हमारे पास आया था अब उसी तरीके से महिंद्रा महिंद्रा पे लाइन ड्रॉ कर लेंगे और अगर यह ब्रेक करता है फाइफ मिनट टाइम प् ठीक है यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लिए पांस तरीक पांस में टाइम प्रेम कर लेता है पहले चेंज इस तरीक को मारे पास आया था ना यहाँ अगल दिन ओपनिंग हमार यहाँ पर हुई है और ओपनिंग के बाद देख पार हो कितना अच्छा नीचे हमको देखने हो मिला है यह था यह था इसके उपर एक केंडल क्लोज हमारा एसल मान लिया जाएगा और इसके उपर एक केंडल क्लोज हमारा एसल मान लिया जाएगा उसके बाद देखो कितना अच्छा इडल आपने मिला देखने को मिला है और अगर मान लोग वाहिए अगर मैं 15 मिनट टाइम टाइम कर देता हूं तो 15 मिनट नहीं सौरी यही मैं अगर आपको यहीं अगर हम टाइम फ्रेम 30 मिनट कर देते हैं तो अगर आपको 30 मिनट के नीचे आपको एक अंडर क्लोज मिल रही है आप यहाँ पर आपना एंट्री करेंगे बीटी एस्टी के लिए या फिर उसके लिए कि आप एक्विटी ऑप्शन के जाना चाहे तो आप यहां से ल यहां पर आप यहां पर नीचे लेका है और वहीं कहीं आसपास क्लोजिंग दे दी ठीक है इतना जोर होता तो उपर क्लोजिंग देते ना नीचे क्यों नहीं दिया तो यह भी एक तरह का आप में से कहीं बोलेंगे सार यह तो एक तरीके का क्या तो नहीं याद आ रहा है यह याद रखता भी ने मेरे जैसी के अंडर बंद रही है वह मेरे लिए हैमर है और आगर ऐ मुझे फरक नहीं पड़ता यह क्या है यह क्या है यह क्या है उससे ने इसमें वही बोल रही है इसमें बायर ने जोर लगाया पर क्या हुआ नहीं जीत पाए और अपने आसपासी आगे क्लोजिंग दे दिया अब मेरे लिए इसका लोग इंपोर्टेंट हो जाता है बस करो कोई फरक नहीं पड़ता है लगाता है हमेशा बनता है कहां पर हमेशा बनता है टॉप के उपर जहां समको लगता कि बस अब यहां बहुत हो गया प्राइज जितना उपर जाना था चली गई है अब यहां समको एक प्राफिट बोकिंग देखने को मिलेगी या फिर के अंदर स्टॉक था और उसके बात क्या था कि यहां पर इतना ऊपर गया चलो ठीक है अब इसको करेक्ट होने का समय आए अगया था तो यह समय आपको लेटेस की बात करी जाए तो अतुल और कैन फिना था चलो अतुल देखते हैं ठीक है लास्ट हमार पर जो आया है अगर आपको एक दिन के अंदर इसने 118 पॉइंट मिल रहा है आपको क्या चाहिए अगर आपको 118 पॉइंट आप क्याप्चर करने वाले बन जाओगा तो फिर तो छोड़ दोगे अब तो अगर तो यह तो हो गए कुछ और एक चीज़ और अगर आप कहां इंटर डेपी अगर यूज कर रहे हो तो आप इसमें वीवाप की हल्प ले सकते हैं अगर मैं वीवाप इसमें करूं तो हमको नहीं आ रहा है है यहाँ से प्राइस और डि नीचे चल रही है और द सब्सक्राइब करना है कि आउख बन करके किसी स्कुई देखते गाँद कभी एक बर चार्ट जूर दिखना कि चार्ट क्या वोड़ रहाए चार्ट मेरा जा रहा है आप इसके अंदर हमे क्या नजर आएगा सीधा हम इसमें मार्क दा लो करेंगे चलो मार्क में लो मार्क कर लिया है तल अगर तुम इसके नीचे एक केंडल क्लोज दे देते हो हम तुमाहे में एंट्री कर लेंगे जैसे ही इसके नीचे आएगा अपन एंट्री करेंगे इसके उपर कैसल रख लेना अगर यहां पर आता था वीवाप आपका तीहत्तर चौतर के असपास आजाएगा दिख्कत नहीं होगी और इसके नीचे अमारा एंट्री होगी इसके उपर इंट्रेडे में अगर ब्रेक करता है तो अगर ब्रेक नहीं करता था तो तो इसके अदर बताएं कि अंदर कुछ हम किमेर वाले इस्ट्राइक भी आपको देखने को मिलेंगे किस्ञे मान दिखाता हूं कॉफोर्ज हाता साथ तरिक में चलो को फोर्ज देखते हैं कि यहां हमारे पास को फोर्ज था को फोर्ज साथ तरीक में और राइट साथ तरह को फॉर्चूज हो नियरा हमारे पास ठिकाइव वाक पर आख संगे यह इतVI है गया हमारे बेंगे नहीं किया कोई का सेम नियुक्त अरहते है कि फिर साह हुआ हमारे और बरेखने को मिल लिए और क्या हुआ आ अगले दिन हमारे इसके बाद हमारे पास एक HDFC लाइफ भी देख लेते हैं इसके अंदर भी हमारे पास इसका लो ब्रेक नहीं हुआ लो ब्रेक नहीं हुआ था एंट्री नहीं बनी तो क्या ही कर सकते हैं साथ तरीक में अडानी पर्ट भी आए था अडानी पर्ट भी देख लेते हैं अगर लो ब्रेक नहीं हुआ तो हमारे आंट्री नहीं बं रही है और में नजर आ रहा है लगातार अडानी एक रेंज के अंदर है होगा नहीं अब यहां से फटने के लिए तयार रहा लगातार रानी बहुत की रिया आप ऊपर जाने के लिए तो बस यह विडियो थी हमारी यह हमारा पास स्कैनर है आप उसको बैक टेस्ट करें देखिए क्य हम आपसे वहां पर लगातार कंसान कर सकें कि आपसे क्या प्रवर्म आ रही है मिलके आपसे यूर वीडियो में तिल दें गुट बाई थैक्स फर वाचिंग